Welcome to Lily artist fabric works. आज मैं आपको बताऊंगी कि आप एक लोटस को बिल्कुल रियलिस्टिकली कैसे पेंट कर सकते हैं, जो कि देखने में बिल्कुल रियल लगे। तो आपको इस वीडियो में क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को वॉच करना है, बहुत ही केयरफुली हर पिटल की शेडिंग को ध्यान से देखना है। और जब आप अपना पेंट करेंगे उस वक्त भी आपको इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप हर पिटल को शेड करते हुए ही पेंट करना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस लोटस को पेंट करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ लाइट पिंक और डार्क पिंक कलर। अगर आपके पास लाइट पिंक कलर नहीं है तो आप वाइट और डार्क पिंक को मिक्स करके बना सकते हैं, जिससे कि आपकी पेंटिंग थोड़ी फास्ट हो जाती है। आप चाहें तो डार्क पिंक और वाइट को डायरेक्टली बेस पे लगा के भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन उससे क्या होता है कि पेंटिंग का प्रोसेस थोड़ा सा स्लो हो जाता है। और अगर आप अलग से बना लेंगे तो आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, उससे आपकी पेंटिंग जल्दी जल्दी बनती है। जैसे कि आप देख रहे होंगे इस लोटस में बहुत ही छोटी छोटी पिटल्स हैं, तो हम उसको वन बाय वन बहुत ही आराम से पेंट करेंगे ताकि हमारी शेडिंग ख़राब ना हो। सारी पिटल की शेडिंग की ध्यान रखना है, तभी वो उसका जो पूरा लुक जब वो ओवरऑल बन के तैयार होगा तो वो एकदम ही रियल लोटस की तरह लगेगा। तो हम वन बाय वन शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले तो बेस पे लाइट पिंक कलर लगाना है। लाइट पिंक कलर पूरा फिल करने के बाद डार्क पिंक कलर से आउटलाइन ऊपर की बनाएंगे और हल्का सा मिक्स करेंगे। सबसे पहले इसी प्रोसेस से पूरा जो लोटस है वन बाय वन हम पेंट कर लेंगे। तो पहले हम इसको पेंट कर लेते हैं, फिर मैं बताती हूँ कि आगे क्या करना है। तो देखिए ध्यान से देखिए, लाइट पिंक कलर को फिल करेंगे और ऊपर से डार्क पिंक कलर की आउटलाइन देंगे। फिर दूसरे पेटल को भी सेम उसी तरीके से करेंगे, या आप चाहें तो पहले डार्क कलर फिल करके और बाद में लाइट कलर को भी नीचे से फिल करके शेड कर सकते हैं। वो प्रोसेस ज़्यादा टिपिकल हो जाएगा और ये जो मैं बता रही हूँ ये इजी प्रोसेस है। तो आप इस तरीके से पहले पूरे लोटस को पेंट कर लेंगे। देखिए सेम ही उसी तरीके से सेम मैं इसमें भी कर रही हूँ। पहले लाइट पिंक कलर मैंने फिल कर लिया और फिर ऊपर से डार्क पिंक कलर से आउटलाइन करके शेड कर दिया। इसी तरीके से आपको करना है। बहुत ही आराम से मैंने एक साइड पे अलग से करके आपको दिखा दिया ताकि एकदम हट के है वो पिटल, तो आपको कंफ्यूजन नहीं हुई होगी। I hope कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो हम इसी तरीके से वन बाय वन कंप्लीट करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं और fabric painting में बिगनर्स हैं तो मैंने बिगनर्स के लिए लोटस अलग से ड्रॉ करके पेंट करके बताया है, तो आप वो वीडियो ज़रूर देखें या मैं आई बटन पे दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। बिगनर्स के लिए पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है और उसमें लोटस, रोज़, सिंपल फ्लावर, सारे फ्लावर मैंने बताए हैं, तो वहाँ से आपको देखने में और भी आसानी होगी।
हम वन बाय वन अपने पिटल को उसी शेड से करते चले जाएँगे और आप देखेंगे कि आपका लोटस बिल्कुल ही रियल जैसा लगेगा। बस आपको फॉलो वही स्टेप करना है, ध्यान से, आराम से ब्रश को चलाना है थोड़ा प्रेशर के साथ। अब ये हमारा जो बीच का पार्ट है, इसमें थोड़ा सा चेंज हो रही है पिटल। तो आप देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ। शेड आपको जब करना है, वीडियो देखते हुए करना है ताकि आपका शेड बिल्कुल ख़राब ना हो। और one by one same step को दोहराएँगे और करते चले जाएँगे। सारे पिटल में हम ऊपर से भी पहले लगा सकते हैं डार्क कलर और नीचे से फिर लाइट कलर भी फिल कर सकते हैं। मैं दोनों तरीके से दिखा रही हूँ ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो कि इस तरीके से कर सकते हैं या उस, आप किसी भी तरीके से करिए, शेड आपका यही आना चाहिए। देखिए हमारा आधे से ज़्यादा जो है लोटस पेंट होके तैयार है। अभी मैं जो नीचे करूँगी उसमें शेडिंग में थोड़ा डिफरेंट है, उसमें ग्रीन लगाना है। मैं अभी आपको बताऊँगी कैसे लगाना है, क्योंकि हम लोग एकदम रियल वाला लोटस पेंट कर रहे हैं तो मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से करना है, कहाँ कौन सा शेड रखना है ताकि आपका बिल्कुल ही रियल लुक आएगा। अब हम लोग कर रहे हैं अपने लोटस का बिल्कुल ही लास्ट लास्ट वाला जो पार्ट होता है। आप देख रहे हैं ये हमारा आधे से ज़्यादा पेंट हो गया है, लेकिन अभी शेप उतना क्लियर नहीं है। जैसे ही मैं उधर की जो दो पिटल है उसको करूँगी पेंट, आप देखेंगे ये एकदम ही आपको रियल लोटस की तरह लगने लगेगा। तो इसमें जो नोट करने वाली बात ये है कि जब भी आप कोई भी पेंटिंग बना रहे हैं, आपको उसको कंप्लीट बनाना है। आपको अच्छी लग रही है, नहीं लग रही है, अगर शुरू किए हैं तो ख़त्म भी ज़रूर करेंगे, ताकि आप कैसा भी पेंट करते हो, आप बिगनर्स हो या अच्छे पेंटर हो, कभी-कभी क्या होता है हमें अपनी डिज़ाइन ही लगता है पसंद नहीं आती, लेकिन जब हम उसको कंप्लीट पेंट करते हैं तो वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। देखिए अब जैसे ही मैंने इसमें डाला डार्क शेड और इसमें डालूँगी डार्क शेड। अब ये देखिए हमारा लोटस का जो पूरा शेप है डिफाइन होके आ गया और ये हमारा लगने लगा बिल्कुल ही रियल लोटस। लास्ट पेटल पे हम करेंगे शेडिंग, उसके बाद लगाएंगे ग्रीन शेड बीच में। सबसे पहले मैं इसको फिनिश कर रही हूँ, सारे पेटल को फिनिशिंग भी देते हैं हल्का हल्का। ये आपको देखने में एक ही पेटल लग रही होगी, लेकिन इसको मैं करूँगी इस तरीके से कि एक उसके नीचे है और ये ऊपर। तो आपको ये सारी बातें ध्यान में रखनी है, इसीलिए मैं बोलती हूँ कि वीडियो को देखते हुए आपको पेंट करना है। और उसके बाद हम नीचे इसके दे रहे हैं ग्रीन शेड, क्योंकि हमको दिखाना है कि ये जो लोटस खिला हुआ है उसके नीचे जो ग्रीन पार्ट होता है उसको शो करना है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल ही रियल लगेगा। और फिर हम हल्के जो ब्रश में कलर है वो बहुत ही हल्का लगा होना चाहिए, ज़्यादा होगा तो ये पिंक कलर के ऊपर आ जाएगा।
उसके बाद हम बनाएंगे इसका बीच वाला पार्ट जो आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा वाइट बीच में से। तो हम उसमें अभी उसको हमने बनाया नहीं, उसको हमें ग्रीन कलर का ही बनाना था तो उसको छोड़ा हुआ था। अब देखिए उसमें हल्का हल्का ये बहुत ही थोड़ा सा दिख रहा है, लेकिन दिखाना हमें बिल्कुल ही रियल है। तो बहुत ही ध्यान से हम कलर लगाएंगे, शेड के साथ लगाएंगे। थोड़ा सा ही स्पेस है, लेकिन ऊपर मैंने लगाया है लाइट ग्रीन और नीचे डार्क ग्रीन। ये सारा कलर करने के बाद अब हम करेंगे ज़ीरो नंबर का ब्रश लेंगे और उसको हम पेंट करने के बाद लाइनिंग से शेड करेंगे। देखिए पहले हम लाइन बना रहे हैं, जिस तरीके के पिटल है उस तरीके की लाइन बनाएंगे और फिर हल्का हल्का शेड दे देंगे। ज़्यादा बड़ा शेड नहीं देंगे, छोटा छोटा शेड देंगे, वो एकदम ही उसके ऊपर नहीं आना चाहिए। अब ये आप देख रहे हैं इसका लुक जो है कितना ज़्यादा डिफाइन होता जा रहा है। इसी तरीके से वन बाय वन हम सबको आउटलाइन करेंगे। आउटलाइन करने के लिए जो आपका कलर है वो बहुत ही अच्छी कंडीशन में होना चाहिए, रनिंग कंडीशन में, ताकि आपकी आउटलाइन बहुत ही अच्छी फिनिश बने। जितनी फिनिश आउटलाइन उतना फिनिश आपका लोटस दिखेगा। देखिए मैं जैसे जैसे करती जा रही हूँ वैसे वैसे सारी पिटल अपने आप में दिख रही है। अब जो मैंने नहीं की थी आउटलाइन साइड वाली, देखिए वो आपको थोड़ी लग रही होगी, वो सब एक जैसी, और ये सारी डिफाइन और बिल्कुल ही अलग और खिला खिला सा लोटस। तो यही सारी बात आपको ध्यान में रखना है। तो फिर आप चाहेंगे ये लोटस कहीं भी पेंट कर सकते हैं, डिज़ाइन आप कोई सी भी बनाइए, अगर आप शेड ऐसे करेंगे, पेंट ऐसे करेंगे तो आपकी डिज़ाइन बेहतरीन बनेगी, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। तो आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। फिर आप इस लोटस को लेके और साइड में मैंने कली वगैरह बनाई है, इसकी एक डिज़ाइन मैंने बहुत ही खूबसूरत बनाई है, तो आप चाहें तो उसी डिज़ाइन को बना सकते हैं या डिज़ाइन आप अपने हिसाब से भी अरेंज कर सकते हैं और शेडिंग इस तरीके से करके बहुत ही ज़बरदस्त आर्ट वर्क बना सकते हैं, जिसको आप अपने क्लॉथ, दुपट्टे या बेडशीट जहाँ भी चाहें पिलो कवर पे उसको डिज़ाइन कर सकते हैं। आप इसकी वॉल हैंगिंग भी बना सकते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करें। आपको वीडियो पसंद आई तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी जिनको वीडियो की ज़रूरत है ऐसी वीडियोस की, जो fabric painting सीखना चाहते हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी बहुत ही आराम से fabric painting सीख के इतनी खूबसूरत painting कर सकें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। टिल then आप और सारी वीडियोस चैनल पे विज़िट करके देख सकते हैं और ये सारी वीडियोस भी जो आपको ऊपर अभी स्क्रीन पे शो होंगी, जिससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगा। Take care, bye bye.